नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पाँच जनवरी शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini, Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। अमित शाह डोभाल जयपुर पहुंचे, पीएम शाम को आएंगे। मोदी के दौरे से पहले एक रात में vasundhara raje की तस्वीर गायब, क्या है बड़ा संदेश? जयपुर में डीजीआईजी कॉन्फ्रेंस, वीआईपी का हो रहा कोविड टेस्ट। राजस्थान में शीतलहर का प्रकोप, सरकार ने जारी की एडवाइजरी। और घने कोहरे के बीच सफाई कर्मियों को चाय पिलाई मेयर सौम्या गुर्जर ने। और अब खबरें विस्तार से। जयपुर में आंतरिक सुरक्षा पर चर्चा के लिए सभी राज्यों के डीजी और आईजी की कॉन्फ्रेंस आज से शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह खुद इस कॉन्फ्रेंस के लिए तीन दिन के लिए जयपुर में रहेंगे। अमित शाह और national security adviser director Ajit Doval Jaipur पहुंच गए हैं, जबकि पीएम मोदी शाम को जयपुर आएंगे। कॉन्फ्रेंस के कारण तीन दिन के लिए जयपुर को हाई अलर्ट पर रखा गया है। कॉन्फ्रेंस में कई एजेंसियों के प्रमुख और सभी राज्यों के डीजीआईजी मौजूद रहने वाले हैं। राजस्थान पुलिस की ओर से सभी मेहमानों के रहने की व्यवस्था सरकारी आवासों में की गई है। इस बात का ध्यान रखा गया है कि किसी भी मेहमान को प्राइवेट स्थान यानी कि होटल में नहीं ठहराया जाए। कहते हैं सत्ता बदलने के साथ ही तस्वीर भी अक्सर बदल जाया करती है और इसकी बानगी अब राजस्थान भाजपा में देखने को मिल रही है, जहां जनरेशनल चेंज के बाद पोस्टर और होर्डिंग से एक बार फिर vasundhara raje आउट हो गई हैं और इससे दूर तलक संदेश भी दिया गया है। दरअसल कल रात तक bjp कार्यालय के पोस्टर पर vasundhara raje की तस्वीर थी, लेकिन आज नई सुबह के साथ नया पोस्टर, नई तस्वीर देखने को मिली है। पोस्टर पर एक तरफ मोदी, नड्डा और जोशी की तस्वीर छपी हुई है, तो दूसरी तरफ साथ में CM bhajanlalsharma, deputy CM diya kumari और prem chand bairwa की फोटो लगी हुई है। इस तस्वीर को भाजपा दफ्तर के इर्द गिर्द लगाया गया है। इसमें सिर्फ सात नेताओं की तस्वीर को जगह दी गई है। साथ ही राम मंदिर और नारी शक्ति वंदन बिल से जुड़ी सांकेतिक तस्वीर भी लगाई गई है। राजधानी जयपुर में आज से डीजीआईजी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और अन्य भाग लेंगे। ये कॉन्फ्रेंस उस समय हो रही है जिस समय राजस्थान में कोरोना को लेकर अलर्ट है। ऐसे में चिकित्सा विभाग की ओर से इस कॉन्फ्रेंस को लेकर सभी वीआईपी को लिस्टेड किया गया है। उनके घरों में मेडिकल टीमें भेजी जा रही है। कॉन्फ्रेंस से जुड़े सभी लोगों की कोरोना जांच की जा रही है। जयपुर प्रथम सीएमएचओ डॉक्टर विजय सिंह फौजदार ने बताया कि करीब पचास वीआईपी की पहली लिस्ट है जिनके घरों पर मेडिकल टीमें भेजी गई है या भेजी जा रही हैं, जिनकी आरटीपीसीआर जांच की गई है। अब तक कोई केस पॉजिटिव नहीं मिला है। राजस्थान में शीतलहर का जबरदस्त प्रकोप देखने को मिल रहा है, जिसे लेकर राजस्थान सरकार गंभीर है। जनता शीतलहर से कैसे बचाव करे, इसलिए राजस्थान सरकार एडवाइजरी जारी कर रही है। आपदा प्रबंधन सहायता और नागरिक सुरक्षा विभाग ने शीतलहर के प्रकोप से बचाव के लिए विभागीय एवं जिला स्तर पर आवश्यक कदम उठाने के लिए एडवाइजरी जारी की है। आपदा प्रबंधन विभाग के शासन सचिव पीसी किशन ने बताया कि संभावित शीतलहर के प्रकोप को गंभीरता से लेते हुए इससे होने वाली क्षति को कम करने के लिए विभागीय एवं जिला स्तर पर सभी आवश्यक कदम उठाए जाएं।
जयपुर में पीएम मोदी के दौरे को लेकर शहर की सफाई व्यवस्था को जांचने के लिए ग्रेटर नगर निगम मेयर सौम्या गुर्जर सुबह सड़क पर उतरी। वे घर से चाय लेकर निकली और सफाई कर्मियों को चाय पिलाई। इस दौरान स्वच्छता योद्धाओं को दस्ताने भी बांटे। वहीं चाय की दुकानों पर जाकर प्लास्टिक के कप का उपयोग नहीं करने को लेकर समझाइश की। सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग की ओर से मिलने वाली सामाजिक सुरक्षा पेंशन का भौतिक सत्यापन करने की सरकार ने अवधि बढ़ा दी है। अब इसकी अवधि इकतीस जनवरी कर दी गई है। अब सत्यापन कराने से वंचित रहे पचपन हजार से ज्यादा लोग सत्यापन करा सकेंगे। फिर भी सत्यापन नहीं कराया तो वे इस माह की फरवरी माह में मिलने वाली पेंशन से वंचित हो सकते हैं। टोंक में सामाजिक न्याय व अधिकारिता विभाग के उपनिदेशक राजेंद्र कुमार ने बताया कि इस साल के लिए सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजनाओं के सभी लाभार्थियों ने वार्षिक सत्यापन करवाने का कार्य एक नवंबर 2023 से शुरू किया था। इसके लिए पहले नवंबर माह में 2023 अंतिम तारीख थी, फिर बढ़ाकर इसे 31 दिसंबर कर दिया गया। फिर टोंक में तिहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा और प्रदेश में औसत बहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा पेंशनर्स द्वारा वार्षिक सत्यापन कराया गया। राजस्थान में भजनलाल सरकार में कैबिनेट का विस्तार हुए लगभग छह दिन से अधिक का समय जा चुका है, लेकिन मंत्रियों को उनके विभागों का बंटवारा नहीं हो सका है। ऐसे में हर कोई मंत्री विभाग के इंतजार में है। ऐसे में सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि गृह मंत्री किसे बनाया जाएगा। ऐसे में दो नाम हैं जो सबसे आगे चल रहे हैं, वो है एक तो सीएम bhajanlalsharma खुद और दूसरा है किरोड़ी लाल मीणा का। सीएम खुद के पास गृह मंत्रालय रख सकते हैं और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर से डिपार्टमेंट किरोड़ी लाल मीणा को मिल सकता है। congress नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा राजस्थान के दो जिलों से होकर गुजरेगी। यात्रा के रूट मैप के अनुसार इसमें धौलपुर और बांसवाड़ा जिले कवर होंगे। दोनों जिलों में 128 किलोमीटर का सफर तय होगा। यात्रा दो फेज में राजस्थान से होकर गुजरेगी। पहले फेज में उत्तर प्रदेश से धौलपुर जिले में आकर ग्वालियर के लिए निकलेगी और फिर मध्य प्रदेश में चलेगी। मध्य प्रदेश के बाद यात्रा बांसवाड़ा जिले से फिर राजस्थान में एंट्री करेगी। बांसवाड़ा से यात्रा गुजरात में प्रवेश करेगी। राजस्थान में मार्च के आसपास यात्रा की एंट्री होगी। इस बार राहुल गांधी चुनिंदा शहरों में ही पैदल चलेंगे, बाकी यात्रा बस से पूरी होगी। सवाई माधोपुर के रामसिंहपुरा स्थित प्रदेश के एकमात्र राजीव गांधी क्षेत्रीय प्राकृतिक संग्रहालय में अब जल्द ही कार्मिकों को रहने के लिए बेहतर आवासों की सुविधा मिल सकेगी। दरअसल केंद्र सरकार की ओर से संग्रहालय में सात नए आवासों का निर्माण कार्य कराया गया है। आवासों का निर्माण कार्य अपने अंतिम चरण में है और काम के जल्द ही पूरा होने की उम्मीद बताई जा रही है। सीकर में ऊंची छलांग लगाने वाले सरकारी स्कूलों के नामांकन के ग्राफ ने फिर गहरा गोता लगाया है। दो साल पहले तक तीन लाख तक पहुंचा नामांकन इस बार करीब चौदह लाख की कमी के साथ पिचासी लाख बयालीस हजार पर लुढ़क गया है। पिछले साल के मुकाबले भी ये करीब ग्यारह लाख कम हुआ है, जो नामांकन में अब तक की सबसे बड़ी गिरावट है। बड़े नामांकन को बचा नहीं पाने से सरकारी नाकामी के साथ सरकारी शिक्षण व्यवस्था की पोल उधड़कर सामने आ गई है।
अलवर ज़िले में आगामी दिनों में पाला पड़ने के आसार हैं। पिछले पाँच दिनों से कोहरे का असर रहा है और बादल भी छाए रहे, लेकिन शीतलहर रहने के कारण अधिक सर्दी रही। दिन में सूर्यदेव के दर्शन कम हुए, इस वजह से गलन वाली सर्दी रही, लेकिन अब दो दिन से दिन में धूप निकली है। आगामी दिनों में पारा और नीचे आने की संभावना है। पारा न्यूनतम तापमान तक पहुँच सकता है। अलवर ज़िले में गुरुवार को न्यूनतम तापमान छह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि अधिकतम तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस रहा। विश्वविद्यालयों में तंबाकू, शराब और नशीली दवाओं जैसी लत को रोकने के लिए छात्र छात्राओं को प्रवेश के समय अब नशा नहीं करने का भी शपथ पत्र देना पड़ेगा। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। शपथ पत्र हस्ताक्षर करने के साथ ही विद्यार्थियों पर न केवल संस्थानों बल्कि माँ बाप की भी मॉनिटरिंग की ज़िम्मेदारी होगी। यूजीसी नई दिल्ली ने राजस्थान विश्वविद्यालय समेत देश भर की यूनिवर्सिटी के कुलपति को नशा मुक्त भारत अभियान के तहत विद्यार्थियों को नशे के खिलाफ शपथ दिलवाने के लिए कहा है। भीलवाड़ा ज़िले में प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के तहत आमजन को उच्च गुणवत्ता युक्त दवा और सर्जिकल उपकरण उपलब्ध कराने के लिए छह जन औषधि केंद्र स्थापित किए हैं। इनके बारे में मोबाइल ऐप पर जानकारी मिलेगी। इन केंद्रों पर विटामिन, मिनरल्स, च्यवनप्राश और फ़ूड सप्लीमेंट सहित करीब उन्नीस सौ पैंसठ तरह की दवा उपलब्ध होगी। राजस्थान फार्मेसी काउंसिल में फर्जी दस्तावेजों के ज़रिए रजिस्ट्रेशन को लेकर चिकित्सा विभाग ने बड़ा एक्शन लिया है। विभाग की ओर से सहायक औषधि नियंत्रक संजय सिंघल ने काउंसिल के तत्कालीन रजिस्ट्रार नवीन सांगी और अन्य के खिलाफ फर्जी दस्तावेजों के ज़रिए रजिस्ट्रेशन करने का अशोकनगर थाने में मामला दर्ज कराया है। इसके अनुसार काउंसिल में पहले तो फर्जी फार्मेसी की डिग्री, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट, मार्कशीट से फार्मासिस्ट के तौर पर पंजीकरण के लिए ऑनलाइन आवेदन कराया जाता था। बाद में कूट रचित तरीके से बनाई गई मेल आईडी से फर्जी ऑनलाइन सत्यापन करा पंजीकरण करा लिया जाता था। फर्जीवाड़े का ये मामला उच्च स्तर पर गया। मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने इसको गंभीर माना और इस मामले पर विभाग को एफआईआर दर्ज कराने के निर्देश दिए। गर्भपात के लिए आने वाले एमटीपी किट की गोली बिना लाइसेंस के बेचना अवैध है। इसके बावजूद ये जान को जोखिम में डालने वाली गोली पाली शहर के बाज़ार में धड़ल्ले से बिक रही है। इसके बावजूद औषधि नियंत्रण विभाग की ओर से कार्रवाई के नाम पर महज लीपापोती की जाती है। हालात ये हैं कि शहर की गली मोहल्लों के सरकारी से लेकर निजी चिकित्सालयों के आसपास की कई दुकानों पर ये अवैध किट बिक रही है। अस्पताल में भी ऐसी गोली से बिगड़े केस पहुँचते हैं, लेकिन परिजनों की किट का उपयोग नहीं करने का कहकर उपचार करवा लिया जाता है। तो फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।